अगर आप पैरामिलिट्री फोर्सेस यानी कि जो अर्धसैनिक बल जैसे कि बीएसएफ या आईटीबीपी या सीआरपीएफ, सीआईएसएफ या सशस्त्र सीमा बल एसएसबी में अगर आप एक क्लास वन यानी कि ग्रुप ए पोस्ट पे अधिकारी बनना चाहते हैं तो असिस्टेंट कमांडेंट आपके लिए एक बेहतर विकल्प हो सकता है। ऐसे में असिस्टेंट कमांडेंट कैसे बने, एक संपूर्ण जानकारी जिसमें फॉर्म भरने से लेकर और सिलेक्शन तक का पूरा प्रोसेस जो है बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में जो है इस वीडियो में मैंने समझाया है। जो भी इंफॉर्मेशन है एकदम लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के साथ जो है मैंने यहाँ पर प्रदान की है। तो इस वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है, इस वीडियो में ये सभी पॉइंट्स काफ़ी डिटेल्ड में जो है आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, चाहे वो एलिजिबिलिटी से रिलेटेड हो, चाहे फिजिकल, कितना फिजिकल चाहिए, कितनी रनिंग होगी, वो सभी जो है यहाँ पर जो है डिटेल्ड में हम समझने वाले हैं। तो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. So सबसे पहले जानते हैं असिस्टेंट कमांडेंट क्या होता है। और एक और चीज़, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को भी लाइक कर दे। तो चलिए, असिस्टेंट कमांडेंट जो है भारत जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके गृह मंत्रालय होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत जो है ये आता है, यानी कि जितने पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं वो उन्हीं के अंतर्गत आता है, होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत। और असिस्टेंट कमांडेंट को सहायक कमांडेंट भी कहा जाता है। असिस्टेंट कमांडेंट का पद अर्धसैन्य बलों यानी कि पैरामिलिट्री फोर्सेस में एक गैजेटेड यानी राजपत्रित अधिकारी का ये पद होता है, राइट। और ये कहाँ पे होता है, जो भारत सरकार का गृह मंत्रालय के जो अधीन केंद्रीय पुलिस सेवा होती है, जैसे कि बीएसएफ है, एसएसबी है, आईटीबीपी है, सीआईएसएफ है, इन सभी में जो है आप असिस्टेंट कमांडेंट बन सकते हैं। अच्छा, तो ये एक ग्रुप ए पद है। सबसे पहले सैलरी मैं बता देता हूँ। देखिए, सैलरी चूंकि ये ग्रुप ए पोस्ट है तो लेवल टेन सेवन्थ पे कमीशन के आधार पर छप्पन हज़ार सौ बेसिक स्टार्टिंग सैलरी आपको दी जाती है, प्लस जो अन्य भत्ते हैं जैसे कि हाउस रेंट अलाउंस है, डीए है, महंगाई भत्ता है, टीए है यानी कि जो ट्रांसपोर्टेशन अलाउंसेस हैं, वो मिला के जो है, अगर आपको सरकारी क्वार्टर मिला है तो एचआरए नहीं मिलता है, ठीक है। तो डीए, टीए, अदर अलाउंसेस मिला के जो है आपकी काफ़ी अच्छी सैलरी जो है यहाँ पर बनने वाली है। जैसे कि डीए का परसेंटेज अभी 46% है बेसिक सैलरी का, तो 25,806 तो आपका डीए ही रह जाएगा, प्लस 56, तो मतलब काफ़ी अच्छी सैलरी आपकी जो है यहाँ पर बनने वाली है। साथ ही साथ यूनिफॉर्म भत्ता, Diwali bonus, LTC, children education allowance, medical facilities, वो सारी जो है फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पर दी जाती है। अच्छा, परीक्षा कौन आयोजित करता है? तो ये परीक्षा संघ लोक सेवा आयोग, UPSC, union public service commission, और इस परीक्षा का नाम capf असिस्टेंट कमांडेंट के नाम से ये परीक्षा होती है। लास्ट टाइम जो परीक्षा का नोटिफिकेशन आया था 26 अप्रैल 2023 में आया था। ऑनलाइन आवेदन 26 से 16 मई तक चले थे, एडमिट कार्ड जुलाई में, और एग्जाम आपका 6 अगस्त 2023 को था। तो 2024 में जो है नोटिफिकेशन लगभग अप्रैल में ही आएगा, तो उसके लिए प्रिपरेशन आपको अभी से करनी होगी। न्यूनतम योग्यता क्या चाहिए? तो ग्रेजुएशन बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यानी कि टेन प्लस टू बारहवीं परीक्षा आपने चाहे किसी भी स्ट्रीम आर्ट, कॉमर्स या साइंस से की है, उसके बाद आपको बैचलर डिग्री करनी है, B A, B S C, B com, B tech, जो, जो भी आपका मन हो। उसके बाद परसेंटेज नहीं चाहिए होती है, केवल पास अगर आप हैं तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। अच्छा, कुछ विद्यार्थी ओपन डिस्टेंस या प्राइवेट मोड डिग्री करते हैं, ठीक है, जैसे कोई रेगुलर नहीं पढ़ पाता है किसी भी रीज़न से, तो क्या वो भी आवेदन कर सकता है? तो बिल्कुल कर सकता है। अच्छा, आ, क्या फाइनल वर्ष या डिग्री के अंतिम वर्ष वाले आवेदन कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। जो जिनका रिजल्ट अभी नहीं आया है, फाइनल ईयर में है, अपियरिंग है, वो भी आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। अच्छा, इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है, चार ऑप्शन आपके पास है, जो सही उत्तर है उसको जो है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आयु सीमा क्या चाहिए? तो आयु की गणना जो है आपकी हर साल एक अगस्त को की जाती है, यानी कि 2024 में जो आयु की गणना है एक अगस्त 2024 को होगी। और जनरल अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस के लिए 20 से 25 वर्ष होता है। आयु में जो छूट है ओबीसी को तीन वर्ष, एससी एसटी अनुसूचित जाति जनजाति को पाँच वर्ष, एक्स सर्विसमैन या सिविलियन जो सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट है उनको पाँच साल की छूट मिलती है। बहुत बड़ा प्रश्न होता है कि क्योंकि ये यूनिफॉर्म वाली जॉब है, मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट असिस्टेंट कमांडेंट बन सकती है, बन सकता है या बन सकती है, राइट। तो कितनी हाइट चाहिए? तो जो मेल कैंडिडेट है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, चेस्ट 81 और उसमें 5 सेंटीमीटर का फुलाव, कम से कम वजन 50 किलोग्राम होना चाहिए। जबकि जो फीमेल कैंडिडेट है हाइट उनकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मिनिमम होनी चाहिए और चेस्ट एक्सपेंशन वो जो है इनके लिए एप्लीकेबल नहीं रहता है। हाँ, वजन इनका 46 किलोग्राम मिनिमम होना चाहिए और जो वजन है वो as per your height and age के हिसाब से जो है होना चाहिए। अच्छा, फिजिकल जो एफिशिएंसी टेस्ट है उसमें कितनी रनिंग होती है, क्या-क्या करना होता है? तो सबसे पहले 100 मीटर की दौड़ होती है, उसके बाद 800 मीटर की दौड़ होती है, लॉन्ग जंप हो, जंप होते हैं एंड शॉर्ट पुट होते हैं। तो 100 मीटर की जो रेस है वो आपको 16 सेकंड में करनी है अगर आप मेल कैंडिडेट हैं। 800 मीटर की 3 मिनट 45 सेकंड में, जबकि फीमेल को यहाँ पे 18 सेकंड में 100 मीटर और 800 मीटर 4 मिनट 45 सेकंड में। लॉन्ग जंप के लिए 3 चांस मिलते हैं, 3.5 मीटर लॉन्ग जंप है मेल के लिए और यहाँ पे 3 मीटर जो है वो आपकी जो है यहाँ पे फीमेल के लिए। शॉर्ट पुट 7.26 केजी का केवल मेल के लिए है, 4.5 मीटर और 3 चांस आपको मिलते हैं, आराम से हो जाता है। नाउ सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहता है? तो देखिए, सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा। जब रिटन एग्जाम आप पास कर लेते हो तो फिजिकल स्टैंडर्ड आपकी हाइट वगैरह मापी जाएगी। उसके बाद अगर हाइट वगैरह ठीक है तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, दौड़ वगैरह होगी, लॉन्ग जंप वगैरह। उसके बाद मेडिकल टेस्ट, उसके बाद इंटरव्यू और उसके बाद फाइनल मेरिट आपकी लगेगी। अच्छा, जो रिटन एग्जाम है आपका वो 2 पेपर होते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होते हैं। पेपर 1 10 से 12 बजे और पेपर 2 2 से 5 बजे। जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस का 250 अंकों का होता है, ऑब्जेक्टिव टाइप मल्टीपल चॉइस वाला ये पैटर्न रहता है। और पेपर 2 जो है वो जनरल स्टडीज़, जिसमें एसे और कंप्रीहेंशन 200 अंकों का रहता है, ठीक है। एसे कंपोनेंट आप इंग्लिश और हिंदी में लिख सकते हैं, बट द जो प्रेसिस राइटिंग है और कंप्रीहेंशन है, कम्युनिकेशन लैंग्वेज स्किल है, वो केवल इंग्लिश में आपको देनी है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब एक और पैच है कि पेपर वन बी जो है पहले जो है एविले जो इवेल्युएशन जो है, यानी कि पेपर वन को पहले जांचा जाएगा। अगर पेपर वन में जो है आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो पेपर टू की जो है फिर जांच होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, नाउ इस टाइप से ऑफलाइन आपका पेपर होना है, गोले आपको सर्कल भरने हैं ब्लैक बॉल पेन से। अब फिजिकल स्टैंडर्ड मैंने बता दिया, जो फिजिकल फीमेल कैंडिडेट है फिजिकल टेस्ट, ठीक है, अगर उनको जो है, अगर फीमेल कैंडिडेट है और she is pregnant before PST और पैट, देन जो है यहाँ पर प्रेगनेंसी टेस्ट यहाँ पर कराया जाएगा। एंड इन केस अगर वो यहाँ पे जो है if she is pregnant then उनको जो है यहाँ पर एक टाइम पीरियड प्रोवाइड किया जाएगा। और जब भी uh, मान के चलिए जो है आफ्टर uh, जो है प्रेगनेंसी जो है उनको six week after the date of confinement उनको यहाँ पर पीएसटी और पैट के लिए बुलाया जाएगा। एंड अगर वो क्वालिफाई कर जाती है तो उनको जो है जो पीएसटी पैट एंड जो मेडिकल वगैरह है वो होने के बाद जो है इनको यहाँ पर उनके लिए सीट रिजर्व रखी जाएगी और वो सीट उन्हीं के द्वारा भरी जाएगी after confinement period, after pregnancy जो पीरियड है वो ओवर होने के छः सप्ताह के बाद तक, right. Now physical efficiency test मैंने बता दिया मेल फीमेल दोनों के लिए। अच्छा, मेडिकल स्टैंडर्ड आप देख सकते हैं, जो आई साइट है six by six, six by twelve, six by nine और सिक्स बाई नाइन चलेगी, ठीक है। Near vision N C N six और एन नाइन विद ग्लास, और साथ ही साथ ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड में आपका नाक, कान, गला, आपकी गर्दन, दांत और ये सारी चीज़ें जो है टेस्ट की जाएगी। इंटरव्यू 150 अंकों का होगा, ठीक है। जो भी कैंडिडेट जो है इंटरव्यू के लिए जो है यहाँ पर जो है क्वालिफाई करेंगे, ठीक है, उनको एक यहाँ पे एक डैफ डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और उसके भरने के बाद जो है आपको यहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इंटरव्यू के बाद जो है आपकी फाइनल मेरिट बनेगी और जो सिलेक्ट जो आपकी जो सर्विस है वो आपके रिटन एग्जाम के परफॉर्मेंस प्लस आपका इंटरव्यू और पर्सनालिटी टेस्ट, जो भी मार्क्स ऑब्टेन जो है, ठीक है, जो मेरिट बनेगी वो तो in in personality test and written exam के आधार पर बनेगी, लेकिन जो सर्विस आपको मिलेगी वो आपकी मैं डिपेंड करेगा कि आपका रिटन एग्जाम जो है आपका कैसा क्वालिफाई करते हैं, कैसे जो है आपके नंबर आप लेते हैं, और साथ ही साथ आप जो प्रेफरेंस देते हैं, मान के चलो बीएसएफ आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है या सीआईएसएफ आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है, तो उस पर भी निर्भर करेगा कि कौन से सर्विस आपको मिले, बीएसएफ मिले, आईटीबीपी मिले या सीआईएसएफ मिले। syllabus आप देख सकते हैं, general studies essay and comprehension paper two, जिसमें दो पार्ट रहते हैं। पहले पार्ट में हिंदी और इंग्लिश का आप जो है लिख सकते हैं ऐसे अस्सी अंकों का, और पार्ट बी में 120 अंकों का रहता है, जिसमें आपको प्रेसिस राइटिंग, कंप्रीहेंशन और आपका ग्रामर, सिंपल ग्रामर और जो लैंग्वेज स्किल्स है उससे रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर रहेंगे। और पा, जो पार्ट बी है वो केवल इंग्लिश में आप आंसर कर सकते हैं। पेपर वन का जनरल जो एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस है, ठीक है, साथ ही साथ current events of national international importance, Indian polity and economy, history, Indian world geography, science से संबंधित प्रश्न रहेंगे। फीस ज़्यादा नहीं होती है, जनरल अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस के लिए दो सौ रुपये है।
ओबीसी के लिए भी 200 है। अनुसूचित जाति, जनजाति और महिला अभ्यर्थी, उन सभी से जो है यहाँ पर कोई फीस नहीं ली जाएगी, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, महिला चाहे वो किसी भी कैटेगरी की है। अच्छा, परीक्षा केंद्र ऑल ओवर इंडिया रहेंगे, ठीक है। नाउ अब तैयारी कैसे की जाए, तो सबसे पहले प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है उनका आप एनालिसिस करें, ठीक है। किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। बेसिक बुक जो एनसीईआरटी है या जो टेस्ट सीरीज है, आप यहाँ पे जो है मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, जिससे कि जो है आपको और अच्छा जो है यहाँ पर आपकी प्रिपरेशन हो सकती है। इस प्रकार से फर्स्ट जो अटैम्प्ट में आप असिस्टेंट कमांडेंट बन सकते हैं। अच्छा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कोई भी फीडबैक है, आपका प्यार है, सजेशन है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ठीक है। तो चलिए, keep watching and keep subscribing. Thank you.